Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों ये वीडियो है एनाटॉमी एवं फिजियोलॉजी के सिक्रेशन सिस्टम यानी ग्लैंड यानी ग्रंथियों के बारे में, जिसके अंतर्गत exocrine, endocrine and mixed gland के अंतर्गत आने वाले सभी क्वेश्चंस समाहित हैं। जैसा कि दोस्तों B P S C T G T दो हज़ार तेईस एग्जाम जल्द होने वाला है, नोटिफिकेशन भी जल्द आने वाला है। इस सबको देखते हुए मैंने चैप्टर वाइज सभी टॉपिक का एम सी क्यू के माध्यम से डिटेल में एक्सप्लेन करते हुए क्वेश्चंस का रिवीजन डेली बेसिस पे करा रही हूँ, जिसे आप डेली बेसिस पे मेरे साथ जुड़ जाइए, मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए और अपना सेल्फ स्टडी भी करते रहिए। ये केवल B P S C T G T दो हज़ार तेईस के लिए फिजिकल एजुकेशन के लिए नहीं है, otherwise all physical education competition exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है सभी वीडियो। यदि आप थ्योरी सेशन देखना चाहते हैं एक एक टॉपिक का चैप्टर वाइज, तो मेरे चैनल के Playlist में जाइए और सभी Playlist एक एक चैप्टर का बना हुआ है, वहां पे डिटेल में अध्ययन कर सकते हैं। तो समय नष्ट न करते हुए चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। दोस्तों क्वेश्चन है, वह ग्रंथि जो हार्मोन को स्रावित करती है, वह ग्रंथि जो हार्मोन को स्रावित करती है। तो दोस्तों ग्रंथि जो है वो तीन प्रकार की होती है। एक अंतःस्रावी ग्रंथि जिसे नलिका विहीन या एंडोक्राइन ग्रंथि कहते हैं, और दूसरा होता है बाह्य स्रावी जो नलिका युक्त या exocrine gland कहते हैं। तीसरा होता है मिश्रित ग्रंथि जिसे मिक्स्ड ग्लैंड कहते हैं। जो अंतःस्रावी ग्रंथियां होती हैं नलिका विहीन होती हैं, जिसे एंडोक्राइन बोला जाता है, ये हार्मोन स्रावित करती हैं और इसमें नलिकाएं नहीं होती हैं, डायरेक्ट रक्त में जाकर मिलता है, यानी हार्मोन को सीधे रुधिर में छोड़ती हैं। इसके अंतर्गत अंतःस्रावी के अंतर्गत पीयूष ग्रंथि, पिनियल ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, पैराथायराइड ग्रंथि, thymus gland, adrenal gland and sex gland आदि आते हैं। एंड बाह्य स्रावी ग्रंथियों के अंतर्गत, जिसके अंतर्गत नलिका युक्त नलिकाएं होती हैं जिसमें एंजाइम स्रावित होती हैं, जिसके अंतर्गत लीवर, लार ग्रंथि, दुग्ध ग्रंथि, श्वेत ग्रंथियां आती हैं। तीसरा होता है मिक्स ग्लैंड जो हार्मोन और एंजाइम दोनों स्रावित करती हैं, जिसके अंतर्गत अग्नाशय आता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है, वह ग्रंथि जो हार्मोन को स्रावित करती हैं, तो the gland that secretes hormone, तो कौन है ऐसा? वो है यहाँ पे पिट्यूटरी भी है, थायराइड भी है, अग्नाशय भी है, उपरोक्त सभी आपका all of the these, all of the above आपका राइट हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे प्रमुख ग्रंथि कहते हैं? Which are the following is called master gland? तो कौन होता है? इसका राइट आंसर है पीयूष ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्लैंड। पिट्यूटरी ग्लैंड को मास्टर ग्रंथि कहते हैं इसलिए क्योंकि अन्य सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों का पर नियंत्रण करता है, इसलिए इसको मास्टर ग्लैंड कहते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्वस्थ मनुष्य का सामान्य तापक्रम कितना होता है? एक स्वस्थ मनुष्य का सामान्य तापक्रम कितना होता है? What is the normal temperature of a healthy human being? तो उसका होता है अंठानवे दशमलव छह डिग्री फारेनहाइट, अंठानवे दशमलव छह डिग्री फारेनहाइट। अगर डिग्री में सेल्सियस में बात करें तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। यानी कि दोस्तों जो शरीर में तापमान का नियंत्रण होता है वो मस्तिष्क में स्थित हाइपोथैलेमस के द्वारा होता है, याद रखिएगा। और हम हाइपोथैलेमस समस्त भावनाओं का भी केंद्र है एंड शरीर के तापमान की प्रक्रिया का प्रक्रिया मुख्य रूप से संवहन, विकिरण, संचालन एवं वाष्पीकरण के द्वारा होता है। निष्क्रिय अवस्था में वातावरण में प्रचुर फेरबदल की स्थिति में भी शरीर का तापमान अपेक्षाकृत समान स्तर पर नियंत्रित रहता है, जो सामान्यतः अंठानवे दशमलव छह डिग्री फारेनहाइट होता है। हमारे स्किन में यानी त्वचा में तापमान को ग्रहण करने वाले तत्व व्यायाम की सहायता से शरीर का तापमान एक समान स्तर पर बनाए रखने में हाइपोथैलेमस की सहायता से करते हैं। शरीर का सामान्य शरीर का तापमान व्यायाम व्यायाम की गहनता और अवधि के अनुपात में बढ़ता है। यानी कि सामान्य स्तर पर व्यायाम शरीर के आंतरिक तापमान को बढ़ा सकता है, तो ये एक लेवल पे रखता है एक्सरसाइज। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन का स्राव किसके द्वारा किया जाता है? Insulin is secreted by whom? तो किसके द्वारा इंसुलिन का स्राव किया जाता है दोस्तों? तो इंसुलिन का स्राव किया जाता है अग्नाशय यानी कि पैंक्रियाज से। इंसुलिन का स्राव किसके द्वारा होता है? अग्नाशय यानी कि पैंक्रियाज से इंसुलिन का स्राव होता है। यानी कि अग्नाशय में लैंगरहैंस की दीपिकाओं से alpha, beta, delta N F कोशिकाएं होती हैं, जिसके अंतर्गत अल्फा कोशिका से अल्फा कोशिका से ग्लूकागॉन हार्मोन स्रावित होता है, जो ग्लूकोज ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में परिवर्तित कर देती है। ग्लाइकोजन को किसमें परिवर्तित कर देती है? ग्लूकोज को, ग्लूकोज में। एंड दूसरा होता है बीटा कोशिका। बीटा कोशिका से इंसुलिन नामक एंजाइम स्रावित होता है, जो इंसुलिन क्या करता है? इंसुलिन जो है वह ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करता है। किसमें करता है? ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करता है। एंड डेल्टा कोशिका से सोमेटोस्टेटिन हार्मोन हार्मोन स्रावित होता है, जो इंसुलिन व ग्लूकागॉन जो इंसुलिन व ग्लूकागॉन दोनों के अधिक स्राव को नियंत्रित करता है। एन एफ कोशिका से पॉलीपेप्टाइड हार्मोन स्रावित होता है जो छत्तीस अमीनो एसिड्स पेप्टाइड का उत्पादन करता है। इस प्रकार अल्फा इंसुलिन जो है अग्नाशय से स्रावित होता है, यानी पैंक्रियाज के लैंगरहैंस की दीपिकाओं के अल्फा कोशिका से ग्लूकागॉन एंड बीटा कोशिका से इंसुलिन एंड डेल्टा कोशिका से सोमेटोस्टेटिन एंड एफ कोशिका से पॉलीपेप्टाइड स्रावित होता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च रक्त शर्करा का स्तर किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? High blood sugar level is controlled by, किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है? तो इंसुलिन के द्वारा। किसके द्वारा? इंसुलिन के द्वारा द्वारा इंसुलिन का स्राव अग्नाशय में स्थित लैंगरहैंस की दीपिका के बीटिका बीटा कोशिका से होता है। तो याद रखिएगा, यदि इंसुलिन जो है शरीर में इंसुलिन की कमी हो जाती है तो इंसुलिन करता क्या है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करता है और ए टी पी ऊर्जा का निर्माण करने में सहायता करता है। जब इंसुलिन कम हो जाएगा तो ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित नहीं हो पाएगा और ग्लूकोज ऊर्जा में ही परिवर्तित नहीं हो पाएगा, जिससे रक्त में जो शर्करा होता है उसकी मात्रा बढ़ जाएगी, जिसे हाइपरग्लाइसेमिया कहा जाता है, जिसे डायबिटीज या मधुमेह कहा जाता है। ये समस्या उत्पन्न हो जाती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुमेह रोग किसकी कमी से होता है? तभी जस्ट आप देखे हैं, diabetes is caused by the deficiency of, तो किसकी कमी से होता है? इंसुलिन की कमी से। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त शर्करा स्तर बढ़ने के लिए अग्नाशय से उत्सर्जित हार्मोन है। Which hormone is secreted from pancreas to increase blood sugar level? तो जो आपका इंसुलिन, जो आपका पैंक्रियाज होता है, अग्नाशय के लैंगरहैंस कोशिका से अल्फा बीटा डेल्टा एफ कोशिका होती है, जिसके अल्फा कोशिका से ग्लूकागॉन स्रावित होता है, ग्लूकागॉन हार्मोन स्रावित होता है जो ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलता है, यानी कि रक्त शर्करा स्तर को बढ़ने के लिए बढ़ाता है। और वो जो बीटा कोशिका से इंसुलिन हार्मोन स्रावित होता है जो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलता है, यानी कि ग्लूकोज के स्तर को, शर्करा के स्तर को कम करता है, वो होता है इंसुलिन। तो याद रखिएगा, इन दोनों को कंट्रोल कौन करता है? ग्लाइकोजन, ग्लूकागॉन और इंसुलिन हार्मोन के अत्यधिक स्राव को कंट्रोल करता है डेल्टा कोशिका से स्रावित सोमेटोस्टेटिन हार्मोन।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि शर्करा को नियंत्रित करती है? Which gland control sugar in the human body? तो वो होता है पैंक्रियाज ग्रंथि, यानी कि पैंक्रियाज ग्लैंड अग्नाशय। अग्नाशय ग्रंथि जो होती है मिक्स्ड ग्लैंड के नाम से जाना जाता है और इसमें हार्मोन्स और एंजाइम दोनों स्रावित होती हैं, जिसमें से लैंगरहैंस की दीपिकाओं से अल्फा कोशिका से ग्लूकेगॉन, बीटा से इंसुलिन, डेल्टा से सोमेटोस्टेटिन, एफ से पॉलीपेप्टाइड हार्मोन स्रावित होता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिट्यूटरी ग्लैंड स्थित है। पिट्यूटरी ग्लैंड जिसे मास्टर ग्रंथि भी बोला जाता है, where is the pituitary gland located? तो जो इसे मास्टर ग्रंथि भी बोला जाता है, इसको पीयूष ग्रंथि भी बोला जाता है, जो समस्त अंतःस्रावी ग्रंथियों को का नियंत्रण करती है। तो ये कहाँ पे स्थित होती है पिट्यूटरी ग्लैंड? तो यह मस्तिष्क की सतह पर स्थित होती है, मस्तिष्क की सतह में, in the surface of the brain, यानी मस्तिष्क ब्रेन के सरफेस पे स्थित होती है। एंड नेक्स्ट है, लैंगरहैंस की दीपिकाओं से किस हार्मोन का स्रावण होता है? Which hormones in is heard from a nodes of Langerhans? Langerhans की दीपिकाओं से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? तो वो होता है आपका इंसुलिन। पेप्सिन, पेप्टोन, रेनिन, ये सब तो आपका होता है। पेप्सिन, रेनिन ये आमाशय से स्रावित होने वाले एंजाइम हैं। जो पेप्सिन जो होता है प्रोटीन को पचाता है, रेनिन दूध को पचाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन से प्रमुख स्ट्रेस हार्मोन है? स्ट्रेस यानी कि इसमें से कौन सा, which of the following are major stress hormones? तो प्रमुख स्ट्रेस हार्मोन्स इसमें कौन है? तो दोस्तों यहाँ पे कॉर्टिसोल एंड एड्रेनालिन, ये दोनों स्ट्रेस हार्मोन्स के नाम से जाने जाते हैं। जैसे कि जो एड्रिनल ग्रंथि है उसमें जो एड्रेनालिन हार्मोन होता है वो अचानक विपत्ति आने पर हमारे शरीर की रक्षा करती है। यानी एड्रेनालिन जो एड्रिनल ग्रंथि से स्रावित एड्रेनालिन हार्मोन जो है अनुकंपी तंत्रिका तंत्र यानी सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम से नियंत्रित होने वाली क्रियाओं को नियंत्रित करती है, यानी कार्यकारी अंगों के इफेक्टर्स ऑर्गन के अल्फा और बीटा रिसेप्टर्स को प्रभावित करती है।
यानी इसे लड़ो या उड़ो हार्मोन्स, फाइट फ्ले हार्मोन्स भी कहते हैं। और यह हमें संकटकालीन परिस्थितियों का सामना करने के लिए तैयार करता है। अतः मानसिक तनाव की स्थिति में अधिक मात्रा में उत्पन्न होता है, जैसे क्रोध आने पर, डर लगने पर, घुटन होने पर, जिसे घबराहट होने पर, भूख लगने पर यह बढ़ जाता है, जिसके कारण रक्तदाब भी बढ़ जाता है, परंतु अंतरांगों की क्रिया धीमी हो जाती है। ये आपका स्ट्रेस हार्मोन हार्मोन कहलाता है। यानी कि जो कार्टिसोल एंड एड्रेनालिन दोनों आपके एड्रेनल ग्लैंड से स्रावित होते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होता है? Progesterone hormone is secreted from which gland? तो यह होता है अंडाशय यानी कि ओवरी से। और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन किससे स्रावित होता है? अंडाशय यानी कि ओवरी से। एंड आपका अंडाशय यानी ओवरी से एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन यानी कि महिलाओं के हार्मोन से स्रावित होते हैं। एंड टेस्टिस से आपका टेस्टोस्टेरोन एंड एंड्रोजन हार्मोन स्रावित होता है, तो याद रखिएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी थ्री हार्मोन किस अंतःस्रावी ग्रंथि से स्रावित होते हैं? T three hormone hormone is secreted from which endocrine gland? जो टी थ्री हार्मोन होती है, टी थ्री और टी फोर, ये थायराइड ग्रंथि से स्रावित होती है। किस ग्रंथि से स्रावित होता है? थायराइड ग्रंथि से। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा, थायराइड ग्रंथि से। यानी कि टी थ्री को कहते हैं थायरोडाइड हार्मोन या टेट्राई आयोडोथायरोनिन, और टी फोर को बोला जाता है थायरॉक्सिन या टेट्रा आयोडोथायरोनिन। टी थ्री जो होता है टी फोर से ताकतवर में ज्यादा होता है, चार गुना, किंतु अस्थायी होता है। शरीर के सभी तंत्रों की क्रियात्मक क्रियाओं को प्रभावित करता है टी थ्री, यानी शारीरिक वृद्धि और विकास, चयापचय क्रिया और तापमान, हृदय दर आदि को प्रभावित करता है। यह बीस परसेंट उत्पादित होता है। जो टी फोर होता है वो थायरॉक्सिन यानी टेट्रा आयोडोथायरोनिन होता है। टी फोर टी फोर को थायरॉक्सिन हार्मोन कहते हैं और अस्सी परसेंट उत्पादित होता है। टी थ्री और टी फोर पिट्यूटरी ग्रंथि के थायरोट्रोपिन हार्मोन के उत्तेजित करने पर थायराइड ग्रंथि से उत्पादित होते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, थायराइड ग्रंथि जो है सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है और थायराइड ग्रंथि क्या करती है? थायराइड ग्रंथि से स्रावित थायरॉक्सिन हार्मोन जो होती है सभी प्रकार के उपापचय क्रियाओं के प्रति नियमित और ऑक्सीकृत प्रक्रियाओं को गति प्रदान करती है। याद रखिएगा, सभी उपापचय क्रियाओं को को नियंत्रित करता है थायराइड ग्रंथि से thyroxine hormone. And next question है, सब शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, the largest gland in the body, तो वो होता है आपका यकृत यानी कि लीवर। सबसे बड़ी ग्रंथि की बात करें तो लीवर, सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि की बात करें तो थायराइड, सबसे छोटी ग्रंथि है पीयूष ग्रंथि, एंड मिक्स्ड ग्लैंड यानी कि हार्मोन्स और एंजाइम दोनों स्रावित करती है पैंक्रियाज यानी अग्नाशय। एंड सबसे बड़े बड़ा अंग की बात करेगा तो त्वचा यानी स्किन हो जाएगा। नेक्स्ट, इनमें से कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? तो पिट्यूटरी है, एड्रीनल है, पैंक्रियाज है। Which of the following gland is not endocrine gland? तो पिट्यूटरी है, एड्रीनल है, पैंक्रियाज है, बट पेरिफेरल नहीं है। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का भाग है इसलिए यह नहीं है। नेक्स्ट है दोस्तों, तनाव के समय में मानव शरीर में निम्न में से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? Which of the following hormone is secreted in the human body during time of stress? तो ड्यूरिंग टाइम ऑफ स्ट्रेस यानी तनाव के समय में कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? तो वह होता है आपका एड्रीनल ग्रंथि। ठीक है, कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? एड्रीनल ग्रंथि। तो एड्रीनल ग्रंथि से एड्रीनलिन नामक हार्मोन स्रावित होता है तनाव के समय। इसको जीवन रक्षक हार्मोन भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? जीवन रक्षक हार्मोन्स या फाइट या फ्ले हार्मोन्स बोला जाता है एड्रीनल ग्रंथि को। लड़ो या उड़ो हार्मोन, क्योंकि संकटकालीन परिस्थितियों का सामना करने के लिए तैयार करती है या अनुकंपी तंत्रिका तंत्र से नियंत्रित होने वाली क्रियाओं को नियमित करता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी ग्रंथि मानव शरीर में अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी दोनों रूप में कार्य करती है? Which gland functions both endocrine gland and exocrine in the human body? वो होता है आपका अंगरा अंगरा आग्नाशय यानी कि पैंक्रियाज। आग्नाशय यानी कि पैंक्रियाज। आग्नाशय यानी पैंक्रियाज अंतःस्रावी के रूप में और बाह्यस्रावी के रूप में दोनों में काम करती है। अंतःस्रावी के रूप में बहुत से एंजाइम स्रावित होती है, हार्मोन स्रावित होती हैं, जैसे कि अंतःस्रावी के रूप में लैंगरहैंस की दीपिकाओं से अल्फा कोशिका से ग्लूकागन हार्मोन, और बीटा से इंसुलिन हार्मोन, और डेल्टा से सोमेटोस्टेटिन हार्मोन, एफ कोशिका से पॉलीपेप्टाइड हार्मोन स्रावित होती है। जबकि ये अंतःस्रावी के रूप में हार्मोन स्रावित होता है। बाह्यस्रावी के रूप में अमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन ये एंजाइम स्रावित होती हैं जो एमाइलेज कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, लाइपेज वसा को फैटी एसिड में बदलकर वसा का पाचन करता है और ट्रिप्सिन जो है प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदलकर प्रोटीन का पाचन करता है। नेक्स्ट है, अग्नाशय के अल्फा कोशिकाएं द्वारा स्रावित हार्मोन है। The hormone secreted by alpha cells of pancreas. तो कौन होता है अल्फा कोशिका से? ग्लूकेगान। कौन होता है? ग्लूकेगान। अल्फा कोशिका से स्रावित होता है ग्लूकेगान, जो ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में परिवर्तित करती है, यानी शर्करा की मात्रा को बढ़ाती है। और बीटा कोशिका से इंसुलिन हार्मोन स्रावित होता है जो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करता है, जो शर्करा की मात्रा को घटाती है। और डे, डेल्टा कोशिका से सोमेटोस्टेटिन नामक हार्मोन स्रावित होता है जो इंसुलिन और ग्लूकेगान के अधिक स्राव का नियंत्रण करती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोटापे का एक अंतःस्राविकीय प्रभाव है। ओबेसिटी है जो एंडोक्राइन इफेक्ट है। तो मोटापे का अंतःस्राविकीय प्रभाव कौन सा है? इसका राइट आंसर है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम। क्या प्रभाव है? मोटापे का अंतःस्राविकीय प्रभाव है polycystic ovarian syndrome. Polycystic ovarian syndrome एक ऐसी मेडिकल कंडीशन है जो आमतौर पर रिप्रोडक्टिव उम्र की महिलाओं में हार्मोनल असंतुलन, हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण पाई जाती है। इसमें महिला के शरीर में मेल हार्मोन एंड्रोजन का लेवल बढ़ जाता है और इस पर एक से ज़्यादा सिस्ट हो जाते हैं। पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम के निम्नलिखित लक्षण होता है: वजन और मोटापा में बढ़ जाता है, अनियमित पीरियड्स होता है, शरीर और चेहरे पर एक्स्ट्रा हेयर ग्रोथ होता है, मुहासे और तैलीय त्वचा की समस्या हो जाती है, बालों का बहुत अधिक झड़ना हो जाता है, पेल्विक पेन होना आदि लक्षण होते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। ये था endocrine, exocrine and mixed gland से रिलेटेड क्वेश्चंस, और इससे बाहर आपके इसके अंतर्गत से क्वेश्चन नहीं आ सकता, इसलिए परेशान मत होइएगा। इस वीडियो से सभी क्वेश्चन समाहित हो जाएंगे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा होगा blood circulation system. Next video होगा ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम से रिलेटेड। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। एंड फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।